Welcome back to my channel friends. दोस्तों कैसे हो? आशा है आप अच्छे होंगे दोस्तों। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे आप घर पर हज़ार वाट का एम्प्लीफायर कैसे बना सकते हो, एम्प्लीफायर में जो है कौन कौन सा सामान लगेगा, कौन सा सामान आपको कितने रुपए मिलेगा और कहाँ मिलेगा, एक कंप्लीट हज़ार वाट का एम्प्लीफायर बनाने में कुल कितना खर्चा आपका आ जाएगा। दोस्तों ये वीडियो मैं एक भाई के कमेंट पे बना रहा हूँ। इन्होंने कमेंट किया था कि सर हज़ार वाट के ऊपर एक वीडियो बनाइए, तो इनके कमेंट पर मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ। अगर आपको भी कोई वीडियो बनवाना है तो आप जो है कमेंट कर सकते हो। तो चलिए गाइज वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए एक एम्प्लीफायर में जो है काफ़ी कुछ सामान लगा होता है, लेकिन पहले मैं आपको जो कुछ बेसिक सामान के बारे में बता देता हूँ जो कि एम्प्लीफायर में लगाना ज़रूरी होता है, और फिर मैं बात करूँगा कुछ अन्य सामान की जिसको आप चाहो लगा सकते हो, अगर आप नहीं चाहो तो उसको जो है कोई ज़रूरी भी नहीं है। देखिए एम्प्लीफायर में जो है आपके मेन चार सामान लगे होते हैं दोस्तों। एक आपका amplifier board होता है, दूसरा एम्प्लीफायर में जो ट्रांसफार्मर लगा था वो, और तीसरी आपकी पावर सप्लाई, चौथा उसमें लगा होता है मिड बेस ट्रेबल बोर्ड। दोस्तों अगर आपके एम्प्लीफायर में ये चारों चीज़ अच्छी क्वालिटी की है, ओरिजिनल है, तो आपका एम्प्लीफायर भी बहुत पावरफुल बनेगा। इसलिए आपको इन चारों चीज़ों पे ध्यान देना है। ये चारों चीज़ें बिल्कुल ओरिजिनल होनी चाहिए आपके एम्प्लीफायर में, क्योंकि दोस्तों पूरा एम्प्लीफायर का मुद्दा इन चारों चीज़ों पर टिका हुआ होता है। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं amplifier board की। आप जो स्क्रीन पर देख रहे हो ये है 500 watt class D amplifier board. ये दोस्तों आपके दो बोर्ड लगेंगे, जिससे कि एक बोर्ड से आपको 500 वाट मिलेगा और एक से 500 वाट मिलेगा। जो आपका एम्प्लीफायर बनेगा वो stereo एम्प्लीफायर बनेगा, उसमें दो चैनल होंगे, एक चैनल से 500 वाट आउटपुट मिलेगी और दूसरे से भी 500 वाट आउटपुट मिलेगी, और टोटल आपका जो है 1000 वाट स्टीरियो हो जाएगा। दोस्तों ये बोर्ड आपको जो है हज़ार से बारह सौ रुपये में मिल जाएगा। क्लास डी का बोर्ड है, प्रॉपर 500 वाट आउटपुट देता है ये। एंड दोस्तों आगे हम दूसरे नंबर पर इसके ट्रांसफार्मर की बात करें तो इस बोर्ड पर दोस्तों तीस जीरो तीस वोल्ट का ट्रांसफार्मर लगता है, लेकिन आपको जो इस पर दो बोर्ड चलाने हैं इसलिए आपके एम्पेयर काफ़ी ज़्यादा होने चाहिए। इसलिए आप जो है कम से कम बीस एम्पेयर का ट्रांसफार्मर जरूर लगाना। अगर आप बीस से भी कम करोगे तो आपका साउंड फटने लगेगा। इसलिए आप जो है तीस जीरो तीस वोल्ट कम से कम बीस एम्पेयर का ट्रांसफार्मर जरूर लगाइए इन दोनों पर, तभी जो है ये ट्रांसफार्मर दोनों बोर्ड को अच्छे से ऑपरेट कर पाएगा। दोस्तों ये जो ट्रांसफार्मर है आपका तीस जीरो तीस वोल्ट का बीस एम्पेयर का जो आ जाएगा दोस्तों दो हज़ार से पच्चीस सौ रुपये के बीच में आपको ये मिल जाएगा, चाहे आप कोई सी भी ब्रांड का ले। आगे दोस्तों पावर सप्लाई की बात करते हैं। इस पे जो आपको पावर सप्लाई लगानी है फोर कैपेसिटर की अस्सी वोल्ट दस हज़ार यू एफ के उसमें कैपेसिटर लगे होने चाहिए, तभी जाकर आपको एक अच्छी साउंड क्वालिटी मिलेगी। दोस्तों अगर आपने उसमें कम वैल्यू के कैपेसिटर यूज़ किए तो उससे आपका बेस फटने लगेगा। आप जो जितनी ज़्यादा वैल्यू के जितनी ज़्यादा अच्छी पावर सप्लाई लगाओगे उतना ही आपको जो साउंड में इफेक्ट मिलेगा अच्छा।
दोस्तों, ये पावर सप्लाई जो आपको हज़ार से बारह सौ रुपये में मिल जाएगी, ये mv collection की है। अगर आप किसी भी ब्रांड की खरीदोगे तो दोस्तों कम से कम हज़ार या बारह सौ में मिल जाएगी। एंड दोस्तों, चौथे नंबर पे है हमारा मिड बेस ट्रेबल बोर्ड। दोस्तों, ये बोर्ड हमारे एम्प्लीफायर में मेन काम करता है। ये हमारे एम्प्लीफायर का मिड और बेस ट्रेबल वॉल्यूम को कंट्रोल करने का कार्य यही करता है बोर्ड। इसलिए दोस्तों, इस बोर्ड को आपको ध्यान से खरीदना है। ये बोर्ड आपका ओरिजिनल होना चाहिए। अगर आप यही बोर्ड जो है दोस्तों सस्ता डुप्लीकेट लगा दोगे तो उससे आपके एम्प्लीफायर को अच्छा गेन नहीं मिलेगा और वो अच्छी साउंड क्वालिटी आपको नहीं दे पाएगा। इसलिए आपको जो है एक अच्छा ये प्री एम्प बोर्ड यूज़ करना है, तभी जाकर आपको एक अच्छी साउंड क्वालिटी मिलेगी। दोस्तों, ये जो है mv collection का है, इसका price चार सौ से पाँच सौ रुपये है, यानी कि चार सौ से पाँच सौ रुपये में आपको ये मिल जाएगा, चाहे आप कोई भी ब्रांड का खरीदो। दोस्तों, जो मैंने आपको चार सामान बताई है, इन चार सामान पर डिपेंड करता है कि आपका एम्प्लीफायर कैसा होगा। अगर आपने इन चार सामानों को अच्छी क्वालिटी का और अच्छी ब्रांड का ओरिजिनल खरीदे हैं तो आपका एम्प्लीफायर भी एकदम पावरफुल होगा। अगर आपका यही सामान में कोई भी सामान आपका डुप्लीकेट रह गया तो आपका एम्प्लीफायर भी समझ लीजिए डुप्लीकेट ही रहेगा। इसलिए फ्रेंड्स, इन चारों को खरीदते समय आपको ध्यान रखना है, ओरिजिनल होने चाहिए चारों के चारों, आपका एम्प्लीफायर भी बिल्कुल ओरिजिनल होगा। तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कुछ वैसे सामान जिसके आप जो है चाहो तो लगा सकते हो, वैसे कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए, एक होती है स्पीकर प्रोटेक्शन और एक सॉफ्ट स्टार्टर। दोस्तों, ये जो आप चाहो तो लगा सकते हो, बाकी इसमें कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए, स्पीकर प्रोटेक्शन आपको स्पीकर को प्रोटेक्ट करने का कार्य करती है और आपका सॉफ्ट स्टार्टर जो है ट्रांसफार्मर को सॉफ्ट तरीके से स्टार्ट करता है। और दोस्तों, स्पीकर प्रोटेक्शन के price की बात करें तो ये आपको दोस्तों चार सौ रुपये में मिल जाएगी और जो आपका सॉफ्ट स्टार्टर है वो भी चार सौ से पाँच सौ रुपये में मिल जाएगा। एंड दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मेन मुद्दे की दोस्तों, जो आपका कैबिनेट होगा। दोस्तों, इसके लिए आपको एक अच्छा कैबिनेट खरीदना है ताकि आपका एम्प्लीफायर जो है अच्छे से उसमें सामान फिक्स हो सके, अच्छा और तगड़ा कैबिनेट आपको इसको लेना है। दोस्तों, आप एक अच्छी सी अच्छी क्वालिटी का भी कैबिनेट मिलोगे ना तो आपको जो है पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये में मिल जाएगा एक अच्छी क्वालिटी का कैबिनेट। एंड आपके जो कनेक्टर रह गए, जैसे कि ये ऑक्स कनेक्टर हो गया, स्पीकर कनेक्टर, माइक कनेक्टर। दोस्तों, एम्प्लीफायर में बहुत सारे कनेक्टर होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आपके पाँच सौ रुपये में सभी कनेक्टर आ जाएंगे। एंड आपका जो एक फ़ैन रह गया, अगर आप चाहो तो लगा सकते हो, वैसे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये क्लास डी के बोर्ड है, ये हीट नहीं होते। अगर आप एक अच्छा खासा फ़ैन खरीदोगे तो दोस्तों सौ से दो सौ रुपये में आपको मिल जाएगा। और लास्ट में हम बात करते हैं व्यू मीटर की। दोस्तों, अगर आपको नहीं पता है व्यू मीटर क्या होता है तो पहले मैं आपको बता दूं। दोस्तों, जो आपके ahuja के एम्प्लीफायर होते हैं या फिर और किसी अदर ब्रांड के एम्प्लीफायर होते हैं, उनमें आपने देखा होगा कुछ एम्प्लीफायर में जो आगे सिग्नल के लिए जो आपको जो है इंडिकेटर दिए होते हैं ब्लू और रेड रंग के दोस्तों, जो कि आपके साउंड लेवल को दिखाते हैं, उनको दोस्तों व्यू मीटर कहा जाता है।
ये दोस्तों अगर आप चाहो एम्प्लीफायर में लगा सकते हो, अगर आपको नहीं चाहो तो इसकी कोई ज़रूरत भी नहीं है। वैसे दोस्तों अगर इससे लगाएं तो एम्प्लीफायर की सौ बढ़ जाती है और इससे हमें जो है साउंड का लेवल पता चलता रहता है, इसलिए आप इसको जो है लगा सकते हो। इसका price दोस्तों तीन सौ से चार सौ रुपये है, तीन सौ से चार सौ रुपये में आपको ये मिल जाएगा। दोस्तों जितने भी सामान के मैंने इस वीडियो में बात की है वो सभी सामान आपको जो है इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल मिल जाएगा उसका लिंक, वहाँ से जाकर जो आप इनको खरीद सकते हो। और दोस्तों मैं आपको कहूँगा कि सभी सामान आप एक ही ब्रांड का लें, ये नहीं कि आप ट्रांसफार्मर किसी ब्रांड का ले लिया, बोर्ड किसी ब्रांड का ले लिया, तो दोस्तों आपका एम्प्लीफायर जो है एक अच्छा एम्प्लीफायर नहीं बनेगा। इसलिए दोस्तों मैं कहूँगा कि जिस किसी ब्रांड का ले, सभी जो है कंपोनेंट एक ही ब्रांड से खरीदे, तभी आपका एम्प्लीफायर जो है अच्छा खासा बनेगा। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं जो इससे एम्प्लीफायर बनेगा उसको हम कितने ओम्स पर चला सकते हैं एंड कितना लोड दे सकते हैं। तो देखिए ये जो मैंने आपको बोर्ड दिखाए थे ना 500 वाट क्लास डी के, ये बोर्ड दोस्तों टू ओम पर स्टेबल है। आप चाहो तो टू ओम पर चला सकते हो, लेकिन मैं आपको कहूँगा कि इनको जो टू ओम पर ना चलाए। अगर आप चाहते हो आपका एम्प्लीफायर लॉन्ग टाइम चले तो इनको टू ओम पर बिल्कुल ना चलाए, फोर और एट ओम पर चलाइए, आपका एकदम best amplifier चलेगा। दोस्तों कोई भी एम्प्लीफायर हो उसको टू ओम पर चलाओगे तो आपको जो वाटेज काफ़ी ज़्यादा मिलेगी, लेकिन आपका ट्रांसफार्मर पावर सप्लाई और amplifier board पर काफ़ी ज़्यादा हाई लोड पड़ता है और आपके स्पीकर में भी काफ़ी ज़्यादा हाई प्रेशर पड़ता है, क्योंकि टू ओम पर चलाने से एम्प्लीफायर की पावर जो है दोस्तों बढ़ जाती है। इसलिए आप इसको टू ओम पर ना चलाएं, फोर और एट ओम पर चलाएं, आपका एम्प्लीफायर जो है काफ़ी लॉन्ग टाइम चलेगा। एंड दोस्तों इसके लोड की बात करें तो दोस्तों ये आपका हज़ार वाट का बनेगा। इसके एक चैनल पर आप जो है 800 वाट या 700 वाट तक लोड दे सकते हो। देने को तो दोस्तों आप हज़ार दे दोगे तो भी चलाता रहेगा ये, ऐसा थोड़ी है बंद हो जाएगा, लेकिन आपको प्रॉपर बढ़िया साउंड दोस्तों आपको 700 वाट तक और 800 वाट तक मिल जाएगी। इसलिए आप इसके एक चैनल पर 700 से 800 वाट लोड दीजिएगा, उससे आपका एम्प्लीफायर भी ख़राब नहीं होगा और काफ़ी अच्छी साउंड के साथ आपका चलता रहेगा। तो दोस्तों आई होप आपको पता चल गया होगा कि आप जो है एक हज़ार वाट स्टीरियो एम्प्लीफायर घर पर कैसे बना सकते हो, कौन कौन सा उसमें सामान लगेगा। सभी सामान का मैंने जो है price बता दिया है। और दोस्तों सभी सामान का जो है लिंक आपको खरीदने के लिए डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हो, वहाँ से आप सभी सामान खरीद सकते हो। और दोस्तों अगर आपके मन में अब कोई भी डाउट रह गया हो तो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.